पिछले वीडियोस में हमने शीर्षक लेखन और सारांश लेखन देखा। शीर्षक और संक्षेपण में क्या अंतर होता है ये देखा। आज के इस वीडियो में एक और महत्वपूर्ण टॉपिक रेखांकित अंशों की व्याख्या, उसको लिखने का तरीका आप देखेंगे। बहुत ध्यान से ये वीडियो देखिएगा क्योंकि ये आपको नंबर लाने में पूरे हिंदी के पेपर में सबसे महत्वपूर्ण खंड होता है। अपठित गद्यांश सबसे पहला प्रश्न ये होता ही होता है, क्यों? क्योंकि यहीं से आपकी बौद्धिक क्षमता, बौद्धिक स्तर क्या है। बाकी सारी चीज़ें तो रटी रटाई होती हैं, पढ़े होते हैं आप कहीं ना कहीं। ये अपठित होता है तो कोई अचानक से, अगर आप प्रशासनिक अधिकारी हैं, अचानक से कोई समस्या आ जाए, कोई व्यक्ति आ जाए कोई बात लेकर के, कोई शिकायत लेकर के, कोई कहानी लेकर के, तो उसके मनोभाव को आप समझ पाते हैं कि नहीं, आपका बौद्धिक स्तर क्या है, वो यही अपठित गद्यांश से पता चलता है। बाकी सब चीज़ें तो पढ़ी हुई होती हैं, रटी हुई होती हैं। इसलिए रेखांकित अंशों की व्याख्या महत्वपूर्ण होता है आपके लिए, नंबर लाने की दृष्टि से भी और जो एग्जामिनर होता है उसको अपना बौद्धिक स्तर दिखाने की दृष्टि से भी। लोग अक्सर गलतियां क्या करते हैं कि कुछ भी उठा करके रेखांकित अंशों की व्याख्या में लिख देते हैं, जो मन में आया गद्य से ही उठा लिया और एक दूसरे से जोड़ करके सेट करके पूरा कर लिया, खाना पूर्ति कर दी। तो खाना पूर्ति करेंगे तो वैसा नंबर भी आपको मिलेगा, जीरो नंबर मिलेगा। अधिकतम अंक किसके होते हैं? अंक लाने में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ये होते हैं। अगर आपने रेखांकित अंश जो दिया है उसकी सही सही व्याख्या कर दी, समझा दिया, सही प्रारूप में लिख दिया, तो पूरे नंबर आप ले जाओगे। इसलिए महत्वपूर्ण है कि आप जानें कि आखिर क्या इसमें छिपा हुआ है, इस गूढ़ बात को जो लेखक कहना चाहता है इस वाक्य के माध्यम से, उसको समझें सबसे पहले। कभी-कभी एक बार में समझ में आ जाएगा, कभी-कभी बार-बार आपको गद्यांश पढ़ने की जरूरत पड़ेगी। जो भी जरूरत पड़े वो करें, लेकिन हड़बड़ी में गलत व्याख्या ना करें, ठीक है? क्योंकि आप ये ध्यान रखिएगा कि आपकी बौद्धिक क्षमता, बौद्धिक स्तर को स्पष्ट करेगा शिक्षक के सामने। कुछ भी लिखाएंगे तो वही आपका परिचय मिलेगा उसको और फिर उसी हिसाब से नंबर मिलेंगे। गलतियां क्या करते हैं, हमने आपको बताया कि व्याख्या का अर्थ कुछ भी गद्य से उठा करके लिख देते हैं, पैरा की बातों को ही एक दूसरे जगह जो है सेट कर देते हैं और हो जाती है आपकी व्याख्या। फिर करना क्या चाहिए, ये नहीं करें तो क्या करें? तो विचार से जुड़ें, जो विचारक है, जो लेखक है, जो जिसने गद्य की रचना की है, उस लेखक से जुड़िए, अंतरात्मा को टटोलिए उसके। तो रेखांकित अंश से संबंधित जो विचार प्रक्रिया है उससे जुड़ें, उसे स्पष्ट करें, और तभी स्पष्ट कर पाएंगे जब आप उससे योग्य होंगे।
योग्यता कैसे डेवलप होगी? पढ़ाई जो कर रहे हैं, यही आपकी योग्यता डेवलप करने का एक तरीका है। इतने आप योग्य हो जाते हैं किसी गद्य खंड को पढ़ें और उसकी बात को समझ जाएँ। इसलिए इसका कोई और तरीका नहीं है। दूसरी बात है, रचना के मूल उद्देश्य को समझने पर ही व्याख्या करिए कि रचना क्यों की गई है। इस रचना के उद्देश्य से ये जो इसकी व्याख्या है भटकनी नहीं चाहिए। तो रचना के उद्देश्य को समझिए और फिर व्याख्या करिए। ऐसा ना हो कि गद्य कुछ और कह रहा है और रेखांकित अंश आप कहीं और ही किसी दुनिया में ले जा रहे हैं, कोई और ही अर्थ निकाल रहे हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि रेखांकित अंश की कोई एक ही, कोई मतलब कि एक ही कॉन्टेस्ट में वो कोई बात कही गई, किसी एक ही विषय में वो बात कही जाए, एक से अधिक विषयों में कही जा सकती है। तो यहाँ किस कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है तो गद्य को पढ़ करके आप समझ में आएगा। तो गद्य के पहले मूल भाव को समझें, फिर रेखांकित अंश की व्याख्या करें, तभी आप उसके विचार प्रक्रिया से जुड़ पाएँगे। इसके लिए जरूरी है सबसे पहले गद्यावतरण को आप अच्छे से पढ़ें, कायदे से पढ़ें। एक कभी-कभी होता है एक अंश की व्याख्या की, दूसरे अंश में भी सेम सेम व्याख्या कर दी, क्योंकि वही चीज़ समझ में आ रही है इसमें, वही चीज़ इसमें। तो सबसे पहले तो स्पष्ट कर लें, पहले ही गद्य को भी कायदे से पढ़ें और रेखांकित अंशों को ही पढ़ें कि कौन सी व्याख्या किस अंश की है। कभी ये कर लेंगे तो आपको लगेगा ये तो इसमें लिखना चाहिए था, लेकिन अब ये लिख दिया तो अब कोई ऑप्शन है नहीं, फिर इसको भी गलत कराते हैं उसी चक्कर में। इसलिए सबसे पहले तय करने कि किस वाक्य की कौन सी व्याख्या आपको करनी है। आप अपना व्याख्या करते समय कोई मुहावरा, कोई घटना हो गई, कोई प्रसंग है, कोई वक्तव्य है, कथन है, सूत्र है, सूक्ति है, श्लोक है, उन सब के माध्यम से स्पष्ट कर सकते हैं, व्याख्यायित कर सकते हैं। ये आपके हाथ में होता है। आप इन विचारों को कैसे स्पष्ट कर रहे हैं ये आपके हाथ में होता है। अक्सर प्रश्न आपके मन में आता है कि व्याख्या जितने शब्द हैं उसका कितना गुना होनी चाहिए, तो बिल्कुल मत सोचिए, ये अब पुरानी अवधारणा हो गई, इस अवधारणा मत जाइएगा। पर्या, क्योंकि अब आप पहले क्या होता था, कॉपी मिलती थी आपको, तो आप अपने ढंग से व्याख्या करते। तभी क्या मिलता है आपको, एक स्पेस बहुत कम मिलता है, एक तो समय आपके पास बहुत कम होता है। इसलिए व्याख्या की वैसे तो कोई सीमा नहीं होती है, जितना समझाने में आपको शब्दों का प्रयोग करना पड़े उतना कर सकते हैं, लेकिन समय कम है, स्पेस कम है, इसलिए इतने में ही आपको समझाना है। इसलिए पहले ही कहीं रफ में आप चीज़ें स्पष्ट कर लें, हाँ आपने उस इस पूरी बात को समझा लिया है। अगर कोई सूत्र, सूक्ति, कथन, वक्तव्य, लोकोक्ति, मुहावरा याद आ रहा है तो उसमें सेट कर लें अपनी जगह, फिर लिख लें। पर्याप्त हो समझाने के लिए, बस इतना ही सोचिए, चार पाँच गुना दस गुना ये सब मत सोचिए, ठीक है। तो ये चीज़ स्पष्ट कर लीजिए। प्रत्यक्ष जो शब्द हों उनको परोक्ष में बदल लीजिए। अब इसमें सारे परोक्ष ही हैं, कुछ प्रत्यक्ष कहा नहीं गया है, इसलिए यहाँ जरूरत है नहीं।
प्रथम पुरुष हो या उत्तम पुरुष हो तो उसको अन्य पुरुष में बदलने। अन्य पुरुष शैली में लिखिए, जैसे सारांश हमने बताया था अन्य पुरुष शैली में लिखा जाएगा। अगर कोई कोई बात कह रहा है, जैसे राम ने कोई बात कही, उसको इन्वर्टेड कॉमा में लिख रहे हैं, तो ये क्या हो गया? प्रत्यक्ष, और ये प्रथम पुरुष हो गया, उत्तम पुरुष हो गया। अब जब आप अन्य पुरुष में लिखेंगे तो राम ने कहा था, और उस जो ब्रैकेट में बात थी उसको आपने अपने भाषा में लिख दी, तो ये होगा अन्य पुरुष। तो आपको यहाँ पर अन्य पुरुष का इस्तेमाल करना है लिखते समय, ये ध्यान रखना है। अर्थात तुम और मैं का प्रयोग यहाँ पे वर्जित है। इसके अलावा एक और ट्रिक आप अपना सकते हैं कि जो शब्द दिए हैं उनका पर्यायवाची शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं। कोई शब्द दिया है उसके पर्यायवाची शब्द का प्रयोग कर लें, जैसे सृष्टि है तो रचना शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। कोई कठिन शब्द है उसकी जगह सरल शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये तरीका आप अपनाएँगे जब आप व्याख्या करेंगे, पर्याय शब्दों का प्रयोग करेंगे, कठिन शब्दों को सरल शब्दों में उसका अर्थ बदल देंगे। इससे आपकी व्याख्या नई भी लगेगी और अंतर भी नहीं होगा। सूक्ष्म अंतर करते हुए आप बहुत ही स्पष्टता अपनी वहाँ पर प्रदर्शित कर पाएँगे, जो भी आप सोच रहे हैं, जो विचार कर रहे हैं। तो दो तरह से आपको काम करना है, एक रचना की दृष्टि से भी काम करना है, एक विचार की दृष्टि से काम करना है। रचना की दृष्टि से मैंने बताया, परोक्ष जो प्रत्यक्ष शब्द कहे गए हैं परोक्ष में बदलिए, अन्य पुरुष शैली में लिखिए, कठिन शब्दों को सरल में बदलिए, पर्याय शब्दों का प्रयोग करिए, और भाव की दृष्टि से, विचार की दृष्टि से इन विचारों को किसी लोकोक्ति, मुहावरा, कथन या अपने विचार जो हैं, जो आपको उत्तम प्रतीत हों, उससे स्पष्ट कर, जो अपन आपको उत्तम शब्द लगें उन शब्दों से स्पष्ट करने का प्रयास करिए। ये दोनों काम एक साथ आपको करने हैं। लिखने का फॉर्मेट क्या हो, इसके लिए मैं आपको बताऊं तो किस तरह से आप प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। तो प्रश्न का उत्तर लिखते समय सबसे पहले प्रश्नोत्तर लिखेंगे। प्रश्नोत्तर एक का ग हो गया, यहाँ पर नीचे रेखांकित अंशों की, रेखांकित अंशों की व्याख्या। फिर तीन जैसे इसमें है खंड, तो पहला लिख दिया, यहाँ पहला लिख दिया, और पहला क्या था, साहित्य का जी, आधार जीवन है। साहित्य यहाँ पर पहले फर्स्ट डाला, साहित्य और है, अर्थात जब बड़े वाक्य रहेंगे तो उनके एक, एक से अधिक ले सकते हैं शब्द, साहित्य का लिख सकते हैं और आधार जीवन है लिख सकते हैं जब बड़े वाक्य रहेंगे। लेकिन चूंकि ये छोटा वाक्य है तो आपको एक ही शब्द लेना है, तो साहित्य ले लिया और है।
बीच में क्या है, लेखक को यह स्पष्ट करने के लिए बीच में कुछ खाली जो स्थान है वहां पर कुछ शब्द हैं, इसके लिए आप रिक्त स्थान पूर्ति सूचक चिन्ह का प्रयोग करेंगे। रिक्त स्थान पूर्ति सूचक चिन्ह का प्रयोग करेंगे। विराम चिन्हों का आपको प्रयोग बहुत अच्छे से आना चाहिए। अगर नहीं आता है आप इस तरह से लिख देते हो कभी-कभी, देखो काफ़ी लोग क्या करते हैं इस तरह लिख देंगे, साहित्य है, है ना, ये लंबी सी लाइन खींच देंगे या टूटी फूटी लाइन खींच देंगे, डैश बना देंगे एक दो। ये बिल्कुल गलत प्रक्रिया है, इसका पालन मत करिएगा। व्याकरणीय दृष्टि से बिल्कुल गलत हो जाएंगे, यहाँ नंबर आपके कट सकते हैं। तो जो भी लिखें आपको न सिर्फ आना चाहिए बल्कि लिखने की भी कला आपके अंदर होनी चाहिए, तभी आप पूर्ण अंक प्राप्त कर पाओगे। ठीक है, तो साहित्य इसके पाद प्रदेश से शुरू करना है और है। कभी-कभी लोग क्या करते हैं कि साहित्य का आधार जीवन है, तो मतलब आपने कितने शब्द छोड़े हैं, का आधार जीवन, तीन शब्द छोड़े हैं आपने, तो तीन ही बिंदु खींचेंगे बीच में, मतलब साहित्य एक दो तीन और है। ये बिल्कुल गलत है, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको तीन शब्द छोड़े हैं तो तीन ही बिंदु। ये एक आपके लिए मतलब प्रतीक होता है कि आप बता रहे हैं लेखक को कि बीच में कुछ शब्द हैं इस वाक्य को पूरा करने के लिए। बस इसका यही तरीका है, चाहे आप इस कोने में लिखिए है इस कोने में लिखिए, ठीक है, चाहे बीचों बीच लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये बिल्कुल ना समझिएगा कि तीन शब्द छोड़े हैं तो तीन ही हमको बिंदु छोड़ने हैं, ये भी गलत है। तो ये आप कुछ भ्रांतियां हैं, कुछ गलतियां हैं जो आप करते हैं, तो ऐसा बिल्कुल ना करें। तो कैसे लिखेंगे, फिर अपनी फर्स्ट लिख करके साहित्य लिखा है लिखा और फिर नीचे व्याख्या लिखी। अब यहां से आप अपना उत्तर शुरू करिए। तो ये लिखने का तरीका है। अब आपको अगर कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं, क्योंकि अब प्रैक्टिस में चीज़ें आए, आए, आएंगी। आपको गद्यांश के तीन, तीनों प्रश्न हमने आपको बता दिए किस तरह से हल करने हैं। अब आपको प्रैक्टिस में आना है, लिख कर दिखाना है, जो कमियां होंगी मैं बताऊंगा, उसमें सुधार करके उत्तम उत्तर लेखन आप परीक्षा में अपने करके आएंगे। चीज़ें प्रैक्टिस से ही आएंगी, कितना भी नियम कानून बता दें वो आपके दिमाग में नहीं आएंगी।
जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही परफेक्ट होंगे। इसलिए प्रैक्टिस क्लासेस जो चलेंगी पंद्रह बीस दिन में एकदम परफेक्ट हो जाएंगे आप, लेकिन करना तो है ही। अगर नहीं करेंगे तो फिर सोचेंगे एक वीडियो देखकर, दो वीडियोस देखकर या किताब में नियम देख करके। ये नियम तो आपको बुक्स में भी मिल जाएंगे, लेकिन इतने दिन बुक्स पढ़े, क्या इन नियमों को आपने ध्यान दिया? आज मेरी वीडियो देखेंगे, कल को भूल जाएंगे। प्रैक्टिस करेंगे तभी आपका दिमाग इस चीज़ से जुड़ेगा, इस प्रक्रिया से जुड़ेगा। इसलिए प्रैक्टिस करनी आवश्यक है। जो लोग ऐसे हैं जो मान के चल रहे हैं कि वो हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है RO की परीक्षा में, वो nine four five three double seven five zero three nine पे मुझे मैसेज कर दें व्हाट्सएप पे, तो मैं उनको पारिभाषिक शब्दावलियाँ दे दूँ, तब तक वो सब ये रटने रटते रहें। जब एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आएगा mains की के लिए जब आप श्योर हो जाओगे तो आप टेलीग्राम ग्रुप से हमारे जुड़िएगा और फिर प्रैक्टिस की इस प्रक्रिया से, अभ्यास प्रक्रिया से आप जुड़िएगा। जो लोग जुड़े हैं उनको हमने ऑलरेडी प्रोवाइड करवाया हुआ है पारिभाषिक शब्दावलियाँ। अब अभ्यास के हम कंडीशन में आ गए हैं। हालांकि अभी निबंध भी आपको बताना है, निबंध का एक वीडियो बनाएंगे, उसमें निबंध कैसे लिखें, क्या तरीका है निबंध लिखने का, उस पर चर्चा होगी और फिर हम स्टार्ट करेंगे अपने जो अगला स्तर है प्रैक्टिस का, उसको अभ्यास के स्तर को। निबंध के वीडियोस काफ़ी लोग आज कमेंट बॉक्स में पूछ रहे थे कब आने आरंभ होंगे, तो बहुत जल्द निबंध के वीडियोस दो तीन दिन में आपके प्रारंभ होने हो जाएंगे। जो महत्वपूर्ण निबंध हैं उस पर हम वीडियो ज़रूर ले आएंगे, तो उसकी प्रतीक्षा आपको अब ज़्यादा नहीं करनी पड़ेगी। और कोई अगर डाउट हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।